हम लोगों ने अभी तक अरहानियस थ्योरी और ब्रॉन्स्टेड थ्योरी पढ़ा। आज हम लास्ट थ्योरी पढ़ते हैं Acid Base की, that is Lewis theory. Lewis theory बेटा जे एन लुईस ने 1938 में दिया था और इस थ्योरी को इलेक्ट्रॉन पेयर डोनर और इलेक्ट्रॉन पेयर एक्सेप्टर थ्योरी भी बोलते हैं। तो आपको पता होना चाहिए लुईस ने सबसे पहले क्या बताया एसिड के बारे में कि एसिड वो स्पीसीज होती हैं जो इलेक्ट्रॉन पेयर, मैं सिंगल इलेक्ट्रॉन की बात नहीं कर रहा, इलेक्ट्रॉन पेयर की, इलेक्ट्रॉन पेयर को एक्सेप्ट कर ले उनको क्या बोलते हैं, एसिड। और जो इलेक्ट्रॉन पेयर को डोनेट कर दे जो स्पीसीज उनको क्या बोलते हैं, बेस। जैसे एसिड में हमारे पास एग्जाम्पल क्या है, B C L three, aluminium trichloride, ferric chloride, C H three positive, H positive, B F three. इनमें सभी स्पीसीज के अंदर आप क्या देख रहे हो कि जो सेंट्रल एटम है उसके पास इलेक्ट्रॉन की कमी है, ठीक है ना। जैसे बोरोन के चारों तीन, तीन तरफ तीन क्लोरीन है, छः इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है, इसके पास ऑक्टेट कंप्लीट करने के लिए दो इलेक्ट्रॉन और चाहिए इसको, इसलिए ये एक इलेक्ट्रॉन का पेयर एक्सेप्ट कर सकता है, इसलिए ये क्या है, एसिड। सिमिलरली एल्युमिनियम ट्राइक्लोराइड एक पेयर एक्सेप्ट करके अपना ऑक्टेट कंप्लीट कर सकते हैं। एफ ई भी उसी तरह से, C H three positive, positive आ गया इसके ऊपर, ठीक है ना, तो इलेक्ट्रॉन की कमी है। एच पॉजिटिव के पास भी इलेक्ट्रॉन की कमी है, बी एफ थ्री भी उसी तरह से इलेक्ट्रॉन ले सकता है। तो ऐसी स्पीसीज जो इलेक्ट्रॉन पेयर एक्सेप्ट कर सके उनको एसिड बोलते हैं, और जो इलेक्ट्रॉन पेयर डोनेट कर सके उसको हम क्या बोलते हैं, बेस। जैसे बेस में एग्जाम्पल अमोनिया, वाटर, ये ether, alcohol, cyanide, O H minus, सभी के पास इलेक्ट्रॉन पेयर अवेलेबल है, ये डोनेट कर सकते हैं, इसलिए बेस। तो आप इस एग्जाम्पल से देखो, जैसे B C L three acid है, अमोनिया एक बेस है, तो अमोनिया अपना electron pair B C L three को डोनेट कर देगा, और जब जो स्पीसीज डोनेट करती है इलेक्ट्रॉन को और जो स्पीसीज इलेक्ट्रॉन को लेती है, तो एरो हमें इस तरह से बनाना है कि इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करने वाली स्पीसीज की तरफ आपका क्या होना चाहिए, एरो होना चाहिए, यानी फ्रॉम डोनर टू एक्सेप्टर की तरफ। तो इस तरह बनने वाली स्पीसीज को हम क्या बोलते हैं, अडक्ट। आप समझ सकते हो इस एग्जाम्पल से भी, जैसे बी सी एल थ्री है, इसके चारों तरफ तीनों तरफ क्या है, तीन बॉन्ड हैं, सेंट्रल एटम यहाँ पे बोरोन है, तो सेंट्रल एटम पे एलिमेंट पे इलेक्ट्रॉन कितने हैं, दो चार छः, छः इलेक्ट्रॉन है, तो दो इलेक्ट्रॉन की कमी है ऑक्टेट कंप्लीट करने के लिए, इसलिए Lewis acid है। उसी तरह से एल्युमिनियम ट्राइक्लोराइड Lewis acid है, लेकिन अमोनिया Lewis base क्यों है, क्योंकि इसके पास इलेक्ट्रॉन पेयर है, इलेक्ट्रॉन रिच स्पीसीज है, अपना इलेक्ट्रॉन पेयर दे सकता है, इसलिए ये क्या है, Lewis base है। उसी तरह से बेटे वाटर का मॉलिक्यूल। अब कुछ बातें वाटर के बारे में आपको पता होनी चाहिए कि देखो वाटर के पास दो इलेक्ट्रॉन पेयर होते हैं, जो एंगल है 104 डिग्री 5 मिनट का होता है। यहाँ पे इसकी शेप कैसी है, बेंट शेप होती है, ज्योमेट्री कैसी होती है, tetrahedral, hybridisation S P three, bond angle one hundred four degree five minute. ये बातें आपको, ये कैसे कैलकुलेट करते हैं ये हमारे केमिकल बॉन्डिंग में आएगा, अभी बस पता होना चाहिए वाटर के बारे में कुछ बातें। इसके पास इलेक्ट्रॉन पेयर है तो ये भी डोनेट कर सकता है, इसलिए Lewis base की तरह काम करते हैं। तो आपको कुछ प्रॉपर्टीज़ पता होनी चाहिए कि कौन से सब्सटेंस जो है Lewis acid की तरह काम कर सकते हैं, जिसमें सबसे पहली प्रॉपर्टी है कि मॉलिक्यूल्स के सेंट्रल एटम के पास अगर इनकम्प्लीट ऑक्टेट है तो वो Lewis acid की तरह काम करेंगे।
ठीक है ना। इनकम्प्लीट ऑक्टेट का मतलब है कि Lewis acid are electron deficient species. For example B F three, A L C L three, gallium trichloride, इन इन सभी में सेंट्रल एलिमेंट के पास छः इलेक्ट्रॉन हैं, तो ये एक इलेक्ट्रॉन का पेयर क्या कर सकते हैं, ले सकते हैं किसी दूसरे स्पीसीज से, इसलिए सारे Lewis acid है। और सेकंड पॉइंट, ऐसे मॉलिक्यूल जहाँ पे सेंट्रल एटम के पास एम्प्टी डी ऑर्बिटल प्रेजेंट होते हैं। अब ये पीरियोडिक प्रॉपर्टी में हमें पता चलेगा डिटेल में, लेकिन आपको पता होना चाहिए पीरियोडिक टेबल के अंदर सो सबसे ऊपर वाले एलिमेंट हैं उनको छोड़ के उससे नीचे वाले जो एलिमेंट्स होते हैं उनके वो अपने डी ऑर्बिटल को यूटिलाइज कर सकते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पे सेंट्रल एटम जो हेलाइड्स के हैं हमारे, ठीक है ना, जैसे टाइटेनियम टेट्राक्लोराइड, टीन टेट्राक्लोराइड, तो जैसे टाइटेनियम, टीन, फास्फोरस, सल्फर, टेलूरियम, ये सभी अपने डी ऑर्बिटल को क्या कर सकते हैं, यूटिलाइज कर सकते हैं इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करने में। तो जहाँ पे डी ऑर्बिटल को यूटिलाइज किया जा सके वो भी, और जिनके पास एम्प्टी डी ऑर्बिटल हो वो भी Lewis acid की तरह काम करते हैं। तो अगर आपसे पूछा जाए कि भाई ये Lewis acid की तरह क्यों काम करते हैं ये स्पीसीज, तो due to vacant d orbital, ठीक है ना। जैसे एस आई एफ फोर है, सिलिकॉन के पास एम्प्टी डी ऑर्बिटल है, तो ये दो फ्लोरीन को अपने साथ जोड़ सकता है और क्या कॉम्प्लेक्स बना सकता है, S I F six two minus. उसी तरह से बेटा हमारे जो सिंपल कैटायंस हैं, ठीक है ना, कैटायन का मतलब पॉजिटिव चार्ज आ गया स्पीसीज के ऊपर, उनके पास भी इलेक्ट्रॉन की क्या होती है, डेफिशिएंसी होती है, तो इलेक्ट्रॉन पेयर को ले सकते हैं। जैसे दो अमोनिया के मॉलिक्यूल जब एजी पॉजिटिव के साथ रिएक्शन करेंगे तो इस तरह का एक कॉम्प्लेक्स बनाएंगे, ठीक है ना। तो, अ, हम क्या कह सकते हैं कि ऐसी स्पीसीज जहाँ पे इनकम्प्लीट ऑक्टेट हो, डी ऑर्बिटल प्रेजेंट हो वैकेंट, या फिर सिंपल कैटायंस हो, वो सारे के सारे कैसे बिहेव करेंगे, हमारे Lewis acid की तरह। उसी तरह से ऐसे मॉलिक्यूल जहाँ पे मल्टीपल बॉन्ड प्रेजेंट हो, ठीक है ना, लेकिन एटम्स के बीच में डिसिमिलर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी होनी चाहिए। जैसे कार्बन डाइऑक्साइड का स्ट्रक्चर देखोगे तो दोनों तरफ ऑक्सीजन, ऑक्सीजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा है कार्बन से, दोनों एलिमेंट्स में इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का डिफरेंस है। उसी तरह से सल्फर डाइऑक्साइड, सल्फर ट्राइऑक्साइड। अब यहाँ पे ये बेस पेयर देख के आप कंफ्यूज मत होना कि सर ये तो डोनेट कर सकता है, ठीक है ना। आपको क्या देखना है, दो चार छः, छः इलेक्ट्रॉन है इसके पास, तो एक इलेक्ट्रॉन पेयर ये ले सकता है, ठीक है ना। उसी तरह दो चार छः, इसके पास छः इलेक्ट्रॉन है, एक इलेक्ट्रॉन पेयर ले सकता है। तो ये सारी स्पीसीज, और वैसे भी जो हमारे पास ये सल्फर है, ये है, ये एम्प्टी डी ऑर्बिटल भी यूटिलाइज कर सकते हैं। तो आपको पता होना चाहिए मल्टीपल बॉन्ड वाले भी हमारे पास कैसे होंगे, इलेक्ट्रॉन पेयर ले सकते हैं, इसलिए Lewis acid की तरह काम कर सकते हैं। उसी तरह से कुछ ऐसी स्पीसीज Lewis base के लिए क्या प्रॉपर्टी होनी चाहिए हमारे पास, ये भी आपको पता होना चाहिए। बेटा जितने भी न्यूट्रल स्पीसीज है जिनके पास at least one lone pair of electron present हो, वो कैसे हैं, Lewis basis base की तरह काम कर सकते हैं। जैसे अमोनिया, अमोनिया के पास एक लोन पेयर है, ये इलेक्ट्रॉन पेयर दे सकता है, इसलिए बेस की तरह काम कर रहे हैं। Amine, this is the primary amine, ठीक है ना। ये उसी तरह से हमारा जो प्राइमरी एमीन है उसके पास इलेक्ट्रॉन पेयर है, वो भी दे सकता है। Alcohol, this is alcohol, R बेटा कुछ भी हो सकता है, alkyl group C H three, C H three, C H two, C two H five, C three H seven, आप कोई भी एल्काइल ग्रुप जोड़ सकते हो। तो जो अल्कोहल है हमारे पास उसके पास भी इलेक्ट्रॉन पेयर है, ठीक है ना। इसी तरह से एच ओ एच वाटर के पास भी इलेक्ट्रॉन पेयर है, इसी तरह से ईथर के पास भी इलेक्ट्रॉन पेयर है। तो ये सारे Lewis base की तरह काम करते हैं। या फिर उसी तरह से ऐसी स्पीसीज जिनके ऊपर नेगेटिव चार्ज हो, जैसे सी एल माइनस, इसके पास इलेक्ट्रॉन पेयर है, C N minus electron pair है, ठीक है ना। हाइड्रोक्साइड ओ एच माइनस, इसके पास भी इलेक्ट्रॉन है, तो ये क्या कर सकता है, डोनेट कर सकता है, इसलिए Lewis base की तरह काम करते हैं। Next is multiple bond compounds.
जहाँ पे मल्टीपल बॉन्ड प्रेजेंट होते हैं वो भी कैसे काम करते हैं बेटा, Lewis base की तरह काम करते हैं। जैसे हमारे पास देखो एसिटाइलिन हो गया, ठीक है ना, यहाँ पे देखो कितने पाई बॉन्ड है, दो पाई बॉन्ड है, चार लूजली बाउंडेड इलेक्ट्रॉन है यहाँ पे। एथीन के अंदर भी एक पाई बॉन्ड है तो दो लूजली बाउंडेड इलेक्ट्रॉन है, दे सकता है। एनओ ट्रिपल बॉन्ड प्रेजेंट है, सीओ के बीच में भी ट्रिपल बॉन्ड प्रेजेंट है। तो ये सारे क्या कर सकते हैं, इलेक्ट्रॉन पेयर दे सकते हैं। आप कहोगे कि सर आपने तो पहले भी बोला जो Lewis acid में वहाँ पे मल्टीपल बॉन्ड, लेकिन बेटा वहाँ पे देखो एलिमेंट्स दूसरे हैं। यहाँ पे जो एलिमेंट्स आप देख रहे हो वो सारे के सारे ये पीरियोडिक टेबल के अंदर सबसे ऊपर वाले एलिमेंट हैं, जिनके पास जैसे कार्बन भी टॉप मोस्ट में आता है, नाइट्रोजन भी टॉप मोस्ट में आता है, ये आपको ध्यान रखना है यहाँ पे, ठीक है ना। उसके अलावा कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट पता होने चाहिए कि it may be noted that all Bronsted bases are also Lewis base. जितने भी ब्रॉन्स्टेड बेस हैं वो कैसे हैं हमारे, Lewis base हैं, लेकिन but all Lewis acid are not Bronsted acid, ठीक है ना। जैसे ब्रॉन्स्टेड एसिड हमारे क्या थे, जो एच पॉजिटिव दे सकते थे, लेकिन हमारे पास तो Lewis acid बहुत सारे हैं, S O two, S O three, यहाँ पे तो एच पॉजिटिव नहीं है, ठीक है ना। तो इन चीज़ों का आपको ध्यान रखना है इस इंपॉर्टेंट पॉइंट को। उसी तरह से लिमिटेशन क्या बनी लुईस थ्योरी की, कि रिलेटिव स्ट्रेंथ के बारे में इससे हमें कोई आइडिया नहीं मिलता कि एसिड और बेस की रिलेटिव स्ट्रेंथ क्या हो सकती है। तो रिलेटिव स्ट्रेंथ पे आपके, आपको मैंने लास्ट टाइम एक न्यूमेरिकल भी दिया था, ठीक है ना, डीपीपी के अंदर। तो कैसे निकालते हैं दो एसिड की, अ, जो रिलेटिव स्ट्रेंथ है, under root K A one by K A two. K A one क्या होता है, dissociation constant of first acid, K A two is the dissociation constant of second acid. तो आप लोगों ने डीपीपी में देखा था उस क्वेश्चन में डायरेक्टली बस वैल्यू पुट करना था आपको और आंसर आपके पास आ गया था, ठीक है बेटे। उसके बाद बेटा नेक्स्ट टॉपिक हमारा है Indicators. तो इसको डिस्कस करने से पहले हम लोगों ने अभी तक क्या डिस्कस किया कि हमारा अरहेनियस थ्योरी हमने पढ़ा, ब्रॉन्स्टेड और लुईस, बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा, यहाँ से क्वेश्चन जरूर आना आ जाता है, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, बड़े अच्छे से करोगे इसको। उसके बाद इंडिकेटर स्टार्ट करते हैं। इंडिकेटर हमें पता ही है, जैसे कि इंडिकेटर का मतलब ही क्या है, इंडिकेट करना। क्या, क्या इंडिकेट करता है, nature of the particular solution, कि कोई सॉल्यूशन एसिडिक है, बेसिक है या न्यूट्रल है, उसके बारे में हमें किससे पता चलता है, इंडिकेटर से पता चलता है। क्यों पता चलता है, क्योंकि ये क्या करता है, जो इंडिकेटर है हमारा, it, it indicator represent the change in nature of the solution from acidic to basic and vice versa, ठीक है ना। एसिडिक को बेसिक में कन्वर्ट कर देगा, बेसिक को एसिडिक में कन्वर्ट कर देगा, ठीक है ना। तो हमें बेसिकली सॉल्यूशन का नेचर पता लगाने के लिए हम किसका यूज़ करते हैं, इंडिकेटर का यूज़ करते हैं। और इंडिकेटर जितने भी हैं हमारे बेसिकली वो कैसे होते हैं, कलर्ड ऑर्गेनिक सब्सटेंसेज होते हैं, जिनको डिफरेंट डिफरेंट प्लांट से एक्सट्रैक्ट आउट किया जाता है और लेबोरेटरी के अंदर सिंथेटिकली भी बनाया जा सकता है। जैसे कुछ Acid Base इंडिकेटर हम लोग पढ़ते हैं, जिसमें सबसे पहला इंडिकेटर है हमारा लिटमस। लिटमस एक ऐसा इंडिकेटर है बेटा जिसका, जिसका जो कलर है, जो क्या है बेसिकली, लिटमस एक तरह की पर्पल डाई है, ठीक है ना, जो कि कहाँ से निकाली जाती है, एक लाइकन, लाइकन से इसको ऑब्टेन किया जाता है। और लाइकन किस वैरायटी से बिलोंग करता है, इट बिलोंग्स टू थैलोफाइटा। थोड़ा सा बायो आ रहा है यहाँ पे, तो आपको पता होना चाहिए कि पर्पल डाई है, ठीक है ना, जिसको लाइकन से ऑब्टेन किया जाता है, एल्गी प्लस फंगस के कॉम्बिनेशन को लाइकन बोलते हैं। और कौन सी फैमिली में, थैलोफाइटा फैमिली से इसको जो है ऑब्टेन किया जाता है। उसके बाद जब जब लिटमस को पेपर के ऊपर अप्लाइड करते हैं और उसकी स्ट्रिप बनाते हैं तो इस जो, जो है तो ये हमें किस फॉर्म में मिलती है, ब्लू एंड रेड स्ट्रिप की फॉर्म में मिलती है। उसी तरह से जो ब्लू लिटमस स्ट्रिप है, जब उसको एसिड सोल्यूशन में आप डिप करते हो तो उसका कलर कैसा हो जाएगा, red colour. Very very important, बहुत बार पूछा गया क्वेश्चन है कॉम्पिटिशन में, बच्चा भूल भी जाता है, आपको पता होना चाहिए। ब्लू लिटमस स्ट्रिप को अगर एसिडिक सॉल्यूशन में डिप करेंगे तो हमारे पास क्या बनेगा, रेड कलर बनेगा, ठीक है ना। उल्टा याद कर सकते हो, रब, ठीक है ना, रब के नाम से आप इसको क्या याद कर सकते हो, याद कर सकते हो। R means red colour, A means acidic solution, B means blue, ठीक है ना। तो उसी तरह से रेड स्ट्रिप को अगर हम बेसिक सॉल्यूशन में डिप करेंगे, ठीक है ना, तो कलर हमारा कैसा बन जाता है, रेड से ब्लू, ठीक है ना। तो litmus paper blue to red colour देगा एसिडिक सॉल्यूशन में, रेड टू ब्लू कलर देगा बेसिक सॉल्यूशन में। और कैसी डाई होती है, पर्पल डाई होती है, लाइकन से मिलती है, थैलोफाइटा फैमिली से बिलोंग करती है, ठीक है। ये पॉइंट्स हमें जो मैंने अंडरलाइन किए हुए हैं बड़े अच्छे से आपको पता होने चाहिए, बिल्कुल direct. This point is also very very important for competition. उसके बाद हमारी नेक्स्ट डाई है बेटा फिनोफ्थेलिन डाई। फिनोफ्थेलिन भी कैसी डाई है, एक तरह की ऑर्गेनिक डाई है, जो कैसा नेचर होता है इसका, एसिडिक नेचर होता है, ठीक है ना, ठीक है। तो ये जो है हमारी फिनोफ्थेलिन डाई है, न्यूट्रल और एसिडिक सॉल्यूशन में हमेशा कैसी रहती है, कलरलेस रहती है, लेकिन बेसिक सॉल्यूशन में इसका कलर कैसा हो जाता है, पिंक कलर हो जाता है। अगेन दोनों के दोनों पॉइंट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जहाँ से क्वेश्चन इसी तरह के आते हैं कि कलर कैसे चेंज होता है। तो न्यूट्रल और एसिडिक सॉल्यूशन में फिनोफ्थेलिन का कलर कैसा होगा, कलरलेस, और बेसिक सॉल्यूशन में कैसा होगा, pink. And this is the structure of phenolphthalein. Phenol, ol, phenol, ol आ रहा है यहाँ पे, ओल का मतलब अल्कोहल, ये ओ एच जो है अल्कोहलिक ग्रुप यहाँ पे लगे हुए हैं, और फिनोल, फिनोल का मतलब बेंजीन, ये बेंजीन रिंग के ऊपर ओ एच यहाँ पे लगा हुआ है। तो पूरा स्ट्रक्चर जो आपके पास है ये फिनोफ्थलीन का है, जो आपको पता होना चाहिए। कंपटीशन में कई बार स्ट्रक्चर डाल देता है नीचे कि कौन सा फिनोफ्थलीन का स्ट्रक्चर है, तो आपको उसको टिक करना है। नेक्स्ट है हमारे पास बेटा मिथाइल ऑरेंज। तो मिथाइल ऑरेंज हमारे पास जो है वो एक ऑरेंज और येलो कलर की डाई होती है, और इसका नेचर कैसा होता है, बेसिडिक, बेसिक नेचर होता है। पता होना चाहिए, देखो फिनोफ्थलीन जो है वो एसिडिक नेचर है, लेकिन मिथाइल ऑरेंज का कलर कैसा होता है हमारा, सॉरी नेचर जो है हमारा वो कैसा होता है, बेसिक नेचर होता है। तो बेटा हम लोग पढ़ रहे थे मिथाइल ऑरेंज के बारे में। मिथाइल ऑरेंज का आपको पता होना चाहिए कि एसिड मीडियम में इसका जो कलर होता है वो कैसा होता है, रेड, और बेसिक और न्यूट्रल मीडियम में जो कलर रहता है वो कैसा रहता है, अनचेंज्ड कलर रहता है। तो कलर चेंज पे जनरली क्वेश्चन पूछे जाते हैं यहाँ से, जो आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट डाई है हमारी रेड कैबेज डाई। इसका कलर कैसा होता है बेटा, पर्पल कलर होता है, और न्यूट्रल मीडियम में, ठीक है ना, न्यूट्रल मीडियम के अंदर, और इसका कलर क्या होता है, रेड टू पिंक हो जाता है। कब, एसिडिक मीडियम के अंदर। न्यूट्रल मीडियम में जो कलर है वो पर्पल होता है, लेकिन एसिडिक मीडियम में कलर कैसा होता है, रेड और पिंक कलर हो जाता है। उसी तरह से बेसिक और अल्कलाइन मीडियम में जो रेड कैबेज जूस है उसका कलर कैसा हो जाता है, ग्रीन हो जाता है। नेक्स्ट है बेटा टर्मरिक जूस। टर्मरिक जूस जो है इसका कलर कैसा होता है, येलो कलर होता है, और बिल्कुल एज इट इज़ रहता है ये न्यूट्रल और एसिडिक मीडियम में कोई कलर में चेंज नहीं आता। लेकिन बेसिक मीडियम के अंदर इसका कलर जो है वो रेडिश और डीप ब्राउन हो जाता है। तो बेटा ये आपके सिलेबस में डाई थी पाँच, जो आपको अच्छे से पता होना चाहिए। यहाँ पे कंपटीशन में कलर चेंज के बारे में ही क्वेश्चन पूछा जाता है। और एसिडिक और बेसिक सॉल्यूशन में जिस डाई को हम यूज़ करेंगे तो हम पता लगा सकते हैं Indicators का यूज करके कलर चेंज को देखकर ऑब्जर्वेशन से कि ये कौन सा मीडियम है हमारे पास, एसिडिक है या बेसिक है। उसी तरह से बेटा नेक्स्ट टॉपिक है आपके पास न्यूट्रलाइजेशन। न्यूट्रलाइजेशन का मतलब ही आपको पता चल रहा है न्यूट्रल कर देना, ठीक है ना। जब हम एसिड और बेस को आपस में रिएक्शन कराते हैं, ठीक है ना, जब एसिड और बेस की आपस में रिएक्शन कराई जाती है एक्वस सॉल्यूशन में, तो हमारे पास क्या बनता है, Salt एंड वाटर, यानी एसिड और बेस दोनों एक दूसरे को न्यूट्रलाइज कर देते हैं। फॉर एग्जाम्पल मेरे पास एक स्ट्रॉन्ग एसिड है एच सी एल और एक स्ट्रॉन्ग बेस है एन ए एच, तो दोनों ने जब रिएक्शन की तो N A C L plus water बन गया, Salt प्लस वाटर बन गया, यानी सॉल्यूशन कैसा हो गया हमारा, न्यूट्रल हो गया, ठीक है ना। तो बेसिकली आपको एक पता होना चाहिए कि ये जो न्यूट्रलाइजेशन है इसमें बेसिकली ये न्यूट्रलाइजेशन इसको क्यों बोलते हैं, because क्योंकि यहाँ पे कॉम्बिनेशन हो रहा है एच पॉजिटिव और ओ एच माइनस आयन का, ठीक है ना, of the base to form water. जैसे यहाँ पे H positive C L minus का, एच सी एल का और O H minus N A H से दोनों आपस में कंबाइन किए और वाटर बन गया, और जो Salt बना वो Salt क्या हो गया, नीचे बीकर के अंदर कंटेनर में नीचे सेटल डाउन हो गया, ठीक है। तो बेसिकली अगर इसको हम आयनिक फॉर्म में देखें इक्वेशन को, तो ये किस फॉर्म में एग्जिस्ट करेगा, H positive plus C L minus, N H, N A positive plus O H minus. तो एन ए पॉजिटिव क्या करेगा, अपने से ऑपोजिट, ऑपोजिट आयन को अट्रैक्ट करेगा और हमारे पास क्या बनेगा, N A C L plus H और ओ एच मिलके क्या बना देंगे, वाटर बना देंगे, हमारे पास लिक्विड बना देंगे। और आपको सबसे important point, very very important point for competition, कि जो हमारे न्यूट्रलाइजेशन प्रोसेस होता है वो कैसा होता है, एक्सोथर्मिक होता है। वहाँ पे हीट हमेशा क्या होती है, निकलती है बाहर, हीट जो है इवोल्ड आउट होती है। जब भी आप एसिड और बेस को मिक्स करोगे तो हमारे पास जो न्यूट्रलाइजेशन हो, रिएक्शन होगी वो कैसी होगी, it is exothermic reaction because the heat is evolved over here. तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो आपको पता होना चाहिए कि एसिड और बेस अगर दोनों ही स्ट्रॉन्ग है आपके पास तो जो हीट एनर्जी निकलेगी वो ऑलमोस्ट क्या होती है, सेम निकलती है सभी के अंदर, भले ही कोई भी नेचर हो एसिड का, कोई भी एसिड हो आपके पास या कोई भी बेस हो, जब दोनों को मिक्स करेंगे तो एनर्जी इवोल्व ऑलमोस्ट सेम रहता है। जैसे फॉर एग्जांपल आप इससे समझ सकते हो, मैंने यहाँ पे जब स्ट्रॉन्ग एसिड एच सी एल और स्ट्रॉन्ग बेस एन ए एच को मिलाया तो हीट इवोल्व कितनी हो रही है, 57.1 किलो जूल। तो उसी तरह से अगर मैंने एच सी एल की जगह दूसरा कोई स्ट्रॉन्ग एसिड ले लिया, ठीक है ना, एच एन ओ थ्री ले लिया, और बेस की जगह एन ए एच की जगह दूसरा कोई बेस ले लिया के ओ एच, अब इन दोनों को मिक्स किया तो मेरे पास K N O three plus water plus energy कितनी निकल रही है, 57.1। यानी कहने का मतलब ये है कोई भी स्ट्रॉन्ग एसिड या स्ट्रॉन्ग बेस अगर आपस में मिक्सअप करेंगे तो उनसे हमारे पास Salt और वाटर बनेगा, और एनर्जी का इवोल्वमेंट, एनर्जी जो इवोल्व होगी वो कितनी होगी, 57.1 kilo joule. Very very important question पूछा गया क्वेश्चन है कंपटीशन में, और डीपीपी में भी आप लोगों से पूछा गया था, जो मैंने आप लोगों को आंसर भी बताया था, ठीक है ना। <coughs> तो उसी तरह से आपको पता होना चाहिए लास्ट पॉइंट कि यहाँ पे क्या हो रहा है कि cation of base and anion of acid on both side of the equation cancel out completely and the heat evolved is due to the following reaction. तो बेसिकली ये हीट जो यहाँ पे निकल रही है 57.1 किलो जूल, वो किसकी वजह से निकल रही है? वो हीट निकल रही है वाटर के बनने से। यानी इसका एच पॉजिटिव एसिड का और बेस का जब ओ एच माइनस आपस में मिलते हैं तो वाटर बनता है, और जो एनर्जी रिलीज होती है वहाँ पे वो 57.1 किलो जूल वो किसकी वजह से हो रही है? एच पॉजिटिव और ओ एच माइनस आयन एक दूसरे को न्यूट्रल करके वाटर बना रहे हैं, एक स्टेबल मॉलिक्यूल बना रहे हैं यहाँ पे, और हीट एनर्जी बाहर निकल जाती है, ठीक है। जब भी कोई स्टेबल मॉलिक्यूल बनता है तो एनर्जी क्या होती है? रिलीज होती है, ठीक है ना। तो स्ट्रॉन्ग एसिड और स्ट्रॉन्ग बेस कोई भी हो आपके पास, एनर्जी हमेशा 57.1 किलो जूल ही वहाँ से रिलीज होगी, ठीक है। अब उसके बाद एप्लीकेशन पता होनी चाहिए बेटा न्यूट्रलाइजेशन की। अब कुछ जो पर्सनस होते हैं, जो ओल्ड एज पर्सन होते हैं, उनको जनरली कैसी प्रॉब्लम रहती है? एसिडिटी की प्रॉब्लम रहती है स्टमक के अंदर। तो ओल्ड एज पर्सनस को जो एसिडिटी की प्रॉब्लम होती है स्टमक के अंदर, वो किसकी वजह से होती है, विच किस किस कारण की वजह से होती है? उसका रीज़न बेसिकली ये होता है कि release of excessive gastric juice, ठीक है ना। उनके स्टमक के अंदर बहुत ज़्यादा अमाउंट में गैस्ट्रिक जूस जो है, जिसके अंदर एच सी एल प्रेजेंट होता है, वो क्या होता है? सिक्रेट होता रहता है, ठीक है ना। तो अब जब एसिडिटी हो गई है स्टमक के अंदर, गैस्ट्रिक जूस में H C L, H C L क्या है? एक स्ट्रॉन्ग एसिड है, एच सी एल सिक्रेट हो रहा है, ठीक है ना। तो एच सी एल को हम न्यूट्रलाइज कैसे कर सकते हैं? इसको न्यूट्रलाइज करने के लिए एंटासिड की टैबलेट्स होती हैं हमारे पास, ठीक है ना। एंटासिड टैबलेट्स में कौन से हमारे पास वो आते हैं जो मेडिसिन है, जैसे सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट है या मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड। तो पेशेंट को जनरली क्या दिया जाता है? सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट या मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड या फिर इनो वगैरह, ठीक है ना। मतलब बेसिक मेडिसिन उनको दी जाती है। बेसिक मेडिसिन जिस साल्ट में बेस ज़्यादा प्रेजेंट हो वो उनको दिया जाता है, ताकि एसिड को, एच सी एल को क्या कर दे, वो न्यूट्रलाइज कर दे इजीली, ठीक है ना। सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट हमारा क्या होता है बेटा, ये भी पता होना चाहिए, बेकिंग सोडा, और मैग्नीशियम हाइड्रोजन कार्बोनेट इसको क्या बोलते हैं? मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड। उसी तरह से आपको पता होना चाहिए sting of bee and ant, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा गया क्वेश्चन है कि जो मधुमक्खी होती है या चींटी होती है, ठीक है ना, बी है या आंट है, उनकी स्टिंग के अंदर कौन सा एसिड प्रेजेंट होता है? The acid is formic acid, ठीक है ना। और जब चींटी या मधुमक्खी हमें काट लेती है तो जो फॉर्मिक एसिड होता है उसका नेचर कैसा होता है? कोरोसिव होता है और पॉइजनियस होता है, ठीक है ना। इसीलिए हमें क्या होती है, इरिटेशन होती है और हमें जलन सी महसूस होती है जहाँ पर भी ये बाइट करते हैं बॉडी के ऊपर। तो उस अफेक्ट को न्यूट्रलाइज करने के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं? रबिंग सोप। अगर हम साबुन से हाथ धोएं या उस जगह पर जहाँ पे बी ने या आंट ने बाइट किया है उसको हम साबुन से धोएं, तो साबुन के अंदर क्या प्रेजेंट होता है? सोडियम हाइड्रोक्साइड। तो सोडियम हाइड्रोक्साइड क्या है? एक स्ट्रॉन्ग बेस है, और फॉर्मिक एसिड हमारा क्या था? स्ट्रॉन्ग एसिड। तो ये बेस इसको क्या करेगा? न्यूट्रलाइज कर देगा, ठीक है ना, और पेन जो है वो क्या हो जाएगी? कम हो जाएगी।
उसी तरह से बेटा द स्टिंग ऑफ वास्प, ठीक है ना, येलो वास्प आपने नाम सुना होगा, ठीक है ना, अभी गर्मियों के दिनों में काफ़ी घूमती रहती हैं। तो जो वास्प है, वास्प की स्टिंग के अंदर अल्कली प्रेजेंट होता है और जो कैसा होता है, पॉइजनियस होता है, ठीक है ना। तो जब वास्प हमें काट लेती है, बॉडी पे बाइट करती है, तो अल्कली की वजह से क्या होता है, पेन फील होता है, ठीक है ना, वहाँ पे। तो इसको न्यूट्रलाइज करने के लिए हमें क्या करना होता है, एसिड लाइक एसिटिक एसिड, जो कि विनेगर, विनेगर जो सिरका होता है घरों में, ठीक है ना, सिरका प्रेजेंट होता है, विनेगर प्रेजेंट होता है, उसके अंदर क्या होता है, एसिटिक एसिड की अमाउंट होती है, ठीक है। तो ये एसिड क्या करता है, उस अल्कली को क्या कर लेता है, न्यूट्रलाइज कर लेता है और पेन क्या हो जाता है, कम हो जाता है। उसी तरह से फार्मर्स, फार्मर्स भी के लिए भी Neutralization reaction बड़ी इंपॉर्टेंट है। कई बार क्या होता है, सॉइल के अंदर एसिडिटी बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, ठीक है ना। तो एसिडिटी का मेन रीज़न क्या होता है सॉइल के अंदर, basically it is due to the acid rain, ठीक है ना। जो एनवायरनमेंट के अंदर एसिड्स हैं, ठीक है ना, वो बारिश के साथ जब ज़मीन पर आ जाते हैं तो एसिडिटी बढ़ जाती है जिसकी हमारी सॉइल की। तो उसको न्यूट्रलाइज करने के लिए सॉइल की एसिडिटी को जनरली फार्मर्स क्या यूज़ करते हैं, कैल्शियम सॉरी स्लैक्ड लाइम, जिसको हम क्या बोलते हैं, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड या कैल्शियम कार्बोनेट, इन चीज़ों को वहाँ पे खेतों में डाल दिया जाता है, जिससे एसिडिटी क्या होती है, वो न्यूट्रलाइज हो जाती है by using the basic, uh, calcium carbonate and the slaked, uh, lime, ठीक है। तो इनकी वजह से वहाँ पे एसिडिटी कम हो जाती है और लैंड की प्रोडक्टिविटी क्या होती है, बढ़ जाती है। तो बेटा बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो आज हम लोगों ने डिस्कस किए, ठीक है ना, न्यूट्रलाइजेशन और उसकी एप्लीकेशन, ठीक है, इनको बड़े अच्छे से करना है आप लोगों को। नेक्स्ट टॉपिक हम लोग पीएच का डिस्कस करेंगे। Thank you very much.